देखते ही मन करे खाने का, ना उबालना ना ही घंटों की मेहनत, इतनी क्रिस्पी करारी आलू लच्छा टिक्की बनाए कुछ मिनटों में। व्रत में या फिर बिना व्रत के, या फिर घर पे आ जाए कोई मेहमान, आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं या फिर इसकी आप चाट भी बना सकते हैं। बिल्कुल ही थोड़े समय में और सिर्फ दो तीन चीज़ों से ही बनने वाली ये aloo chaat सबको बहुत ही पसंद आने वाली है। तो फ्रेंड्स, अगर आप पहली बार आए हैं मेरे चैनल पर तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो लेंगे हम यहाँ पर आलू, मैंने अपने हिसाब से लिए हैं, आप चाहें तो दो आलू से भी ये चाट बना सकते हैं। तो आलू को हम छील लेंगे। तो हमने सारे आलू छील लिए हैं। अब लेंगे पानी से भरा बाउल, जिससे कि हमारे लच्छे काले ना पड़े। तो मीडियम साइज़ का हमें यहाँ पर ग्रेटर लेना है, ना ही बहुत बड़ा और ना ही बहुत ही छोटा। मीडियम साइज़ के ग्रेटर से हमें आलू को खड़ा रखकर ग्रेट करना है, जिससे कि इसकी बहुत ही लंबे लंबे लच्छे बनकर तैयार हो। तो इस तरीके से हमें सारे लच्छे तैयार करने हैं। आप चाहे तो थाली में भी आलू को ग्रेट करके ऐसे एक एक आलू पानी में ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने सारे आलू ग्रेट कर लिए हैं और आप देख सकते हैं कि लच्छे बहुत ही अच्छे बनकर तैयार हुए हैं और इसका स्टार्च भी निकला है। तो हमें इस स्टार्च वाले पानी को निकाल देना है। तो आलू के लच्छे को हम यहाँ पर चार से पाँच बार अलग-अलग पानी से धोएंगे। इसे तब तक धोना है जब तक कि इसका पानी बिल्कुल ही प्योर यानी कि बिल्कुल ही साफ ना हो। तो हमने यहाँ पर चार पांच बारी आलू को धो लिया है। आप देख सकते हैं पानी बहुत ही क्लीन है। तो अब हम क्या करना है, हमें लच्छे को छन्नी में डालकर इसके एक्सेस वाटर को निकाल देना है। आप चाहें तो यहाँ पर मलमल के कपड़े में सारे आलू को एक साथ डाल के इसे अच्छे से निचोड़ ले तो भी लच्छों में से पानी निकल जाएगा। तो मैंने यहाँ पर छन्नी में स्टेप बाय स्टेप लच्छों को लेकर एक्सेस वाटर निकाल लिया है। तो ऐसे ही सारे लच्छों का हमें एक्सेस वाटर निकाल देना है। अब लच्छों में ऐड करेंगे हम नमक, जिससे कि इसमें बचा कुचा जो पानी हो वो निकल जाए। तो इसे दो तीन मिनट तक रहने देंगे। तो ये लीजिए, इसका भी एक्सेस वाटर निकल गया है, जिससे कि हमारी जो aloo tikki है बहुत ही बढ़िया बनेगी और बहुत ही क्रिस्पी और करारी बनने वाली है। तो इसको भी हम एक्सेस वाटर को निचोड़ लेंगे। और आप देख सकते हो कि आलू की क्वांटिटी भी बहुत कम हो गई है। अब इन आलू के लच्छे को हम थोड़ा सा कर देंगे स्प्रेड और करेंगे मसाले। पर इससे पहले लेंगे हम गोलाई वाला नॉन स्टिक पैन, क्योंकि टिक्कीज को हम सेलो फ्राई करने वाले हैं। और यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ घी। आप चाहे तो तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर घी में फ्राई की हुई aloo tikki बहुत ही टेस्टी लगती है। तो इसे गर्म होने देते हैं। aloo tikki में अब मसालों में हम यहाँ पर बारीक कटी हुई हरी मिर्च, कद्दूकस किया हुआ अदरक और थोड़ा सा धनिया पत्ती थोड़ा सा बारीक कटा हुआ करी पत्ता, थोड़ा सा आमचूर पाउडर, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर और थोड़ा सा भुना ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे। हमने यहाँ पर व्रत उपवास में खा सके ऐसी टिक्की बनाई है। आप चाहें तो यहाँ पर रूटीन मसाले भी कर सकते हैं। मसालों को अच्छे से मिक्स कर दे और यहाँ पर लिया है हमने एक कप भर के अरारोट पाउडर जो कि हम व्रत में खा सकते हैं। तो पहले आधा कप अरारोट पाउडर हमने ऐड किया है, अच्छे से मिक्स करेंगे। अरारोट पाउडर हमने सिर्फ बाइंडिंग के लिए ही ऐड किया है, तो ज़रूरत अनुसार हम इसमें ऐड कर सकते हैं। और आप बिना व्रत के बना रहे हैं तो इसमें आप कॉर्न स्टार्च या फिर मैदा या फिर आप सिंघाड़े का आटा भी ऐड कर सकते हैं। तो बनाएंगे अब इसकी हम लोइयाँ और हथेली से इस तरीके से प्रेस करके हम इसकी टिक्की बना सकते हैं। तो हल्के हाथों से प्रेस करते हुए इसको हम राउंड शेप में बना सकते हैं। तो बहुत ही आसान है, इजी है इसे बनाना। और अगर आपको सेम शेप की सभी टिक्कीज चाहिए बिना कम मेहनत के तो आप ऐसी प्लेट भी ले सकते हैं। तो आप देख सकते हो इस छोटे से ढक्कन में भी हम aloo tikki को प्रॉपर वे में बना सकते हैं। तो इस तरीके से हम स्टफिंग ऐड करेंगे। हल्के हाथों से हमें इसे प्रेस करना है और बिना तेल लगाए ही हमने ढक्कन लिया था, थोड़ा सा पटकेंगे तो आसानी से ये टिक्की निकल आती है। तो यकीन मानिए दोस्तों, इसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत कम समय में बनने वाली ये चाट है, इसे ज़रूर से ट्राई करिएगा। तो थोड़ी सी हम प्लेट में भी बना कर देखते हैं। तो ये देखिए आसानी से ये प्लेट में भी बन जा रही है बिना किसी ऑयल ग्रीस किए हुए। तो ऐसे ही हमें सारी टिक्कीज बना लेनी है और पहले पहले हमें मीडियम फ्लेम पर ही इसे सेलो फ्राई करने के लिए रखना है। तो सारी टिक्की को हम अरेंज करेंगे, चार चार की बेच में हम टिक्कीज को सेलो फ्राई करेंगे। तो पहले हमें इसे बिल्कुल भी छूना नहीं है, इसकी किनारियाँ गोल्डन ब्राउन हो जाए उसके बाद ही हम इसे पलटेंगे। तो आप देख सकते हो कि चार पाँच मिनट के बाद किनारियाँ गोल्डन ब्राउन हो गई है और फिर हमने इसे पलट लिया है। तो ऐसे अलट पलट करके हमें टिक्कियों को गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई करना है। तो ये लीजिए दोस्तों, छः से सात मिनट हुए हैं और हमारी aloo tikki है वो सभी तरफ से क्रिस्पी हो गई है। पर एक बात ध्यान रखिएगा कि जब इसे आप निकालने वाले हो तब इसे हाई फ्लेम पर अच्छे से दोनों तरफ फ्राई करिएगा, जिससे कि इसके अंदर जो एक्सेस ऑयल या फिर एक्सेस घी है वो निकल जाए। तो ये लीजिए, हमने सारी आलू टिक्कीज फ्राई कर ली है और अब करते हैं सर्व।
तो इस क्रिस्पी करारी टिक्की के सामने सारे कचौड़ी समोसा लगने वाले हैं आपको फीके। तो इस टिक्की को आप चटनी के साथ या फिर ऐसे चाय के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं या फिर बना लेते हैं इसकी चाट। तो चलिए हम चाट बनाते हैं। तो इसके टिक्कीज़ के हम थोड़े से छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे। इसके ऊपर चीनी डालकर फेंटा हुआ दही या फिर आप बिना चीनी वाला भी ले सकते हैं, वो स्प्रेड करेंगे। मीठी चटनी और हरी चटनी और चाट मसाला भी स्प्रेड करेंगे। अनार के दानों से इसे सजाएंगे। आलू के थोड़े से लच्छे भी हम इसमें सजाएंगे। धनिया पत्ती से सजाकर हम इसे सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, बिल्कुल ही कम सामान में और कम समय में बनने वाली ये चाट आप भी ज़रूर से ट्राई करिएगा और ट्राई करने के बाद कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। आशा करती हूँ दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो ना तो फटाफट से लाइक बटन को प्रेस करिएगा और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ भी ये वीडियो ज़रूर से शेयर करिएगा। पहली बार आए हैं मेरे चैनल पर तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा, क्योंकि आपके सब्सक्रिप्शन से, आपके लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है। मेरा पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching दोस्तों, मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।